साथियों, किसानों की स्थिती को सुधारने की इसी महाभियान में देश में तीन करशी कानून लाए गए थे मकसद ये था कि देश के किसानों को, खास कर छोटे किसानों को और ताकत मिले उन्हें अपनी उपज की सही कीमत और उपज बेचने के लिए जादा से जादा विकल्प मिले बर्सों से ये मांग देश के किसान, देश के करशी विशेशग्य, देश के करशी अर्थसास्त्री, देश के किसान संगठन लगातार कर रहे थे पहले भी कई सरकारों ने इस पर मन्थन भी किया था, इस बार भी संसद में चर्चा हुई, मन्थन हुआ और ये कानून लाए गए देश के कोने कोने में कोटी कोटी किसानों ने, अनेक किसान संगठनों ने, इसका स्वागत किया, समर्थन किया, मैं आज उन सभी का बहुत बहुत आभारी हुँ, धन्यवाद करना चाहता हूँ साथियों, हमारी सरकार, किसानों के कल्याण के लिए, खासकर छोटे किसानों के कल्याण के लिए, देश के क्रसी जगत के हित्में, देश के हित्में, गाउं गरीब के उजवल भविश्य के लिए, पूरी सत्य निष्ठा से, किसानों के प्रती पूर्ण समर्प्रभाव से नेक नियत से ये कानून लेकर आई थी लेकिन इतनी पवित्र बात पूर्ण रुप्षे शुद्ध किसानों के हितकी बात हम अपने प्रयासों के बावजूद कुछ किसानों को समझान नहीं पाए बले ही किसानों का एक वर्ग ही विरोत कर रहा था लेकिन फिर भी ये हमारे लिए महत्पूर्ण था कृषी अर्थसात्रियों ने वैज्याकिनिकों ने प्रगतिशिल किसानों ने भी उन्हें कृषी कानूनों के महत्पूर्ण को समझाने का भड़पूर्ण प्रयास भी किया हम पूरी विनम्रता से खूले मंद से उन्हें समझाते रहें अनेक माध्यमों से व्यक्तिगत और सामुहिक बात्चित भी लगातार होती रही है हमने किसानों की बातों का उनके तर्क को समझने में भी कोई कोर कसर बाकिन नहीं छोड़ी है कानून के जिन प्रावधानों पर उन्हें एतराज था सरकार उन्हें बदलने के लिए लिए भी तैयार हो गई दो साल तक हमने इन कानूनों को सस्पेंट करने का भी प्रस्ताव दिया इसी दोरान ये विशह माननीय सर्वोचे नयाले के पास भी चला गया ये सारी बाते देश के सामने हैं इसलिए मैं इनके अधिक विस्तार में नहीं जाओंगा साथ क्यों मैं आज देश वास्यों से क्षमा मागते हुए सच्चे मन से और पवित्र रदे से कहना चाहता हूँ कि शायद हमारी तपस्या में ही कोई कमी रही होगी जिसके कारण दिये के प्रकास जैसा सत्या कुछ किसान भाईयों को हम समझा नहीं पाए आज गुरु नानक देवजी का पवित्र प्रकाश परव है यह समय किसी को भी दोस्त देने का नहीं है आज मैं आपको पुरे देश को यह बताने आया हूँ कि हमने तीन कुरुषी कानूनों को वापस लेने का रिपील करने का निर्णे लिया है इस महिने के अंत में शुरू होने जा रहे है समसत सत्र में इसी महिने में हम तीन कुरुषी कानूनों को रिपील करने की सम्विधानिक प्रक्या को पूरा कर देंगे साथियों, मैं आज अपने सभी अंदोलन रत किसान साथियों से आगर कर रहा हूँ आज गुरु परब का पवित्र दीन है अब आप अपने अपने घर लोटे, अपने खेत में लोटे, अपने परिवार के बीच लोटे अपने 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 अपनेश्ग से अपने आपके लोटे, अपने को मापने से आपते रहा हुआए आपने के लोटे है